मुझे हैं हजारी बाग कारा में इसका नाम हम लोगों ने लोगनाइक जैपकाश नारायन केंड्री ये कारा रखवाये था कई साल पहले वहां पर जेपी की प्रतिमा पर माल्यारप्रण का मिकावसार प्राप्त हुआ है इसकी राजनीत में बुल्यों का स्थान हो केवल स्वार्थ का स्थान नहीं हो जेपी से अगर एक सीख लेनी है तो यहीं लेनी है कि राजनीत में भी बुल्यों का स्थान होना चाहिए केवल तुनाव जीतना ही मुख्य उद्देश नहीं हो सकता है यह जो बिजली संकट देश में बता जा रहा है प्रयोजीत है आयोजीत है या सच में नहीं अब देखे तो वह तो चानमीन का प्रश्ट है लेकिन मैं मानता हूं कि दुरभागय पूर्ण है कि इस तरह की बात चल पड की देश में बिजली संकट है केंदर के मंत्री ने इस बात से इंकार किया है कि कोई संकट है लेकिन हम लोग नहीं हझारी पर पामाट है कि विछी घायव रहती जितने raw materials है ना दुनिया वर्में उन सबके price में व्रिद्धी हुई है उसमें कोईला भी शामिल है तो कोईले का shortage भारत जैसे देश में हो जाए यह विड़मना है कि कोई कह रहा है कि बात बारिश जादा हो गई बारिश तोती है भारत में मौनसुन आता है ना हर साल ऐसा को करनी चाहिए थी वह शाय तैयारी नहीं हुई और अब बगले ज्हांकने से कोई फादा नहीं है जल्दी से जल्दी संकट का निक्ता रगाता है कि बेटे के चलते लाठी चार्ज हजारी वाग में हो जाए तो सोभा देता है क्या कर जो बाना दाग में हुआ है देखे ब तुरंत उसका सामरहा निकल सकता था लेकिन अब प्रसाशन किस दबाब में काम कर रहा है क्यों वहाँ पर लाठी चार्ज और अश्रु का इस छोड़ने की नौब बताई क्यों ग्रामीनों की रहियतों की बात को माना नहीं जा रहा है हम सब इस बात को जानते हैं लिग उन अब वहाँ के रहियत खड़े हो गए हैं अपने खेत को अब रबाद नहीं होने देना चाहते हैं तो इस प्रसाशन का ये दाईतों बनता है कि रहियतों की बात को सुने उसका उचित सामाधान करें लाठी चार्ज और अश्रु का छोड़ने से किस समस्या का सामाधा नहीं किसा है